नमस्कार, मैं हूं आपके साथ गौरव राजेंद्र। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। मशहूर कॉमेडी कलाकार राजू श्रीवास्तव का निधन हो गया है। आपको बता दें कि राजू श्रीवास्तव लंबे समय से बीमार चल रहे थे। पिछले 42 दिनों से एम्स में जीवन मौत के बीच संघर्ष कर रहे थे। आपको याद हो कि राजू श्रीवास्तव को जिम करते समय हार्ट अटैक आ गया। राजू श्रीवास्तव के निधन के बाद बॉलीवुड में शोक की लहर है। तो वहीं राजू श्रीवास्तव के निधन पर सीएम मनोहर लाल ने ट्वीट कर उनके निधन पर शोक जताया है। उन्होंने लिखा कि सबको हंसाने वाला आज सबकी आंखें नम कर गया। फिल्म जगत का जाना माना चेहरा, मशहूर हास्य कलाकार, बीजेपी नेता राजू श्रीवास्तव के निधन पर उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि। प्रभु दिवंगत आत्मा को अपने चरणों में स्थान दे और परिजनों को दुख सहने की शक्ति प्रदान करे। उधर Ambala cantt PWD rest house में गृह मंत्री अनिल विज ने जनता दरबार लगाया, जिसमें सैकड़ों की संख्या में फरियादी पहुंचे और अनिल विज के सामने अपनी समस्याएं रखी। गृह मंत्री अनिल विज ने अंबाला लोकसभा के लोगों की समस्याएं सुनी और संबंधित अधिकारियों को समस्याओं के समाधान के आदेश दिए। गृह मंत्री अनिल विज ने जनता दरबार लगाया, जहां पर सैकड़ों की संख्या में फरियादी पहुंचे, जिसकी समस्याएं सुनी गई और समाधान के निर्देश भी दिए। खबर फरीदाबाद से है, जहां एनएचपीसी चौक के पास रेलवे अंडरपास में पानी भर गया। कमर तक पानी भरे स्कूल बस फंस गई, जिससे कि कई छात्र करीब 2 घंटे तक बस में फंसे रहे। कड़ी मशक्कत के बाद पुलिस की मदद से छात्रों को बस से बाहर निकाला गया। दरअसल एनएचपीसी चौक के पास रेलवे अंडरपास के पास पानी भरा हुआ था। हर साल बारिश के मौसम में अंडरपास में वाहन फंस जाते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी प्रशासन ने पानी निकालने के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाए हैं, जिससे लोगों को खासा परेशानी का सामना करना पड़ता है।
इन्फॉर्मेशन नहीं मिली। मेरे पास फोन आता है 12:30 के आसपास कि बस आने वाली है आपकी। उसके बाद कोई इन्फॉर्मेशन नहीं। मैं रेगुलर स्टैंड पर खड़ा था, आधे घंटे ज़्यादा हो गया मेरे को। मैं कंटिन्यूस ड्राइवर को फ़ोन कर रहा हूँ, हेल्पर को फ़ोन कर रहा हूँ और वो लोग फ़ोन नहीं उठा रहे। कहीं से पता लगा कि ग्रीन फील्ड के आसपास कहीं बस में प्रॉब्लम हुई है। मैं लौट आया, अपने स्कूटी से देखता हुआ आया हूँ। यहाँ आके देखता हूँ कि छोटे बच्चों की बस, केजी क्लास तक के बच्चों की बस ये।
एक सूचना मिली थी कि बच्चों से भरी मानव रचना स्कूल की बस यहाँ अंडरपास में फंस गई है। सूचना पर हमारे टीम आई, ट्रैफिक पुलिस यहाँ पहले से ही मौजूद थी।
उनकी मदद से बच्चों को तो निकाल दिया। स्कूल की दूसरी बस मंगाकर उस पर शिफ्ट करके बच्चे भेज दिए। 30-40 बच्चे थे करीब। अब बस यहाँ है, फंसी हुई है, इसको निकालने के प्रयास में।
उधर पानीपत में बदमाशों के हौसले बुलंद होते चले जा रहे हैं। बता दें कि बदमाशों ने वकीलों के चैम्बर्स में सुबह 11 बजे गोली चला दी, जहां गोली चैम्बर के पास में बैठी स्टेशनरी संचालिका सपना के पैर में जा लगी। वहीं मामले की सूचना मिलते ही मौके पर डीएसपी, सीआईए और शहर थाना प्रभारी पहुंचे, जहां उन्होंने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी।
चैम्बर के साथ बाहर ये स्टेशनरी वाली है, उसके पैर में छर्रा लगा हुआ है। क्या नाम है जी उसका? सपना। उसको पुलिस वाले मेडिकल के लिए सिविल हॉस्पिटल ले गए।
करीबन 11 बजे के आसपास की बात है। मैं चैम्बर में था, जूनियर्स थे और कई क्लाइंट भी थे, तकरीबन 7-8 आदमी बैठे थे। तो एकदम से धमाके की आवाज़ हुई, पता लगा, बाहर जाके देखा तो वो कोई 2-3 आदमी, उनके पीछे सिक्योरिटी गार्ड थे, उनके हाथ में गन थी। वो गन कैसे फायर हुई ये तो मैं नहीं कह सकता, परंतु मैंने जो देखा कि शीशा टूट गया मेरे जूनियर को।
हम इस बारे में प्रशासन से बात करेंगे कि भाई आगे से भविष्य में इस तरह की कार्रवाई, इस तरह का जो हादसा हुआ वो ना हो। यहाँ पे कोर्ट कंपाउंड में टोटली पूर्ण तरीके से जो है असले को बैन करना चाहिए, क्योंकि देखिए अभी तक की जांच में जितना हमने अपने लेवल पर पता किया कि वो गोली जो चली है वो कह रहे हैं कि वो जानबूझ के नहीं चलाई गई है, वो गलती से चली है।
तो आपके सामने ही है, यहाँ पहले उसने गोली का फायर किया जमीन पे, इससे जमीन पे लगने से सीधा शीशे से टकराया। एक ही हमारी बिटिया थी टाइपिस्ट, इसको छर्रे लगे। तो इससे ये कहता है कोई बदमाश टेरर फैलाने की वजह से यहाँ बेखौफ है बदमाश, और पानीपत पुलिस कंट्रोल करने में कामयाब नहीं है।
उधर अंबाला पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। आपको बता दें कि पुलिस ने 3 चोरों को गिरफ्तार किया है। साथ ही चोरों के पास से करीब आधा दर्जन बाइक जब्त की गई है। इस दौरान एएसपी पूजा डावला ने बताया कि पुलिस ने 7 बाइक के साथ 3 चोरों को गिरफ्तार किया है और पुलिस आरोपियों से पूछताछ कर रही है।
चोरी, लूट, स्नैचिंग की वारदात हो रही है, इनके लिए विशेष अभियान समय समय पर हमारे द्वारा चलाए जाते हैं। तो इसी के अंतर्गत जो है अभी हमने एक गिरोह जो है गिरफ्तार करा है जो बाइक चोरी करते थे। तो हमारे जो बलदेव नगर थाने में कुछ बाइक चोरी के मुकदमे दर्ज हुए थे, तो उसी के अंतर्गत हमने 17 सितंबर को है जो एक गौतम पाल निवासी दुर्गानगर अम्बाला शहर, सबसे पहले इसको हमने गिरफ्तार किया, इसको रिमांड पे लिया गया।
इस बीच बड़ी खबर का रुख करते हैं। पानीपत से बड़ी खबर आ रही है, जहां पर विजिलेंस की गिरफ्त में रिश्वतखोर पटवारी। तो इस बीच बड़ी खबर आपके सामने टेलीविजन स्क्रीन पर, विजिलेंस की गिरफ्त में रिश्वतखोर पटवारी 45,000 रुपए रिश्वत लेते रंगे हाथों पकड़ा। किसान से मांगी थी पटवारी ने रिश्वत। एक्वायर जमीन के मुआवजे का मामला। इस वक्त की बड़ी खबर आपके सामने टेलीविजन स्क्रीन पर, विजिलेंस की गिरफ्त में रिश्वतखोर पटवारी 45,000 रुपए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ा। किसान से मांगी गई थी पटवारी द्वारा ये रिश्वत। बड़ी खबर आप देख रहे हैं पानीपत से, जहां पर रिश्वतखोर पटवारी पर विजिलेंस की टीम ने कार्रवाई की है और उसे रंगे हाथों पकड़ा है। यानी रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ा। विजिलेंस की गिरफ्त में रिश्वतखोर पटवारी 45,000 रुपए रिश्वत लेते रंगे हाथों पकड़ा। किसान से मांगी थी पटवारी ने रिश्वत। एक्वायर जमीन के मुआवजे का यह मामला है। लघु सचिवालय में डीआरओ ब्रांच। बड़ी खबर आपके सामने पानीपत से, किसान से मांगी गई थी पटवारी ने रिश्वत। चलिए आगे बढ़ते हैं। खबर कुरुक्षेत्र से है, जहां एचएसजीपीसी और एसजीपीसी को लेकर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद हरियाणा में एक बार फिर सिख राजनीति गर्मा गई है। हरियाणा सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रधान संत बलजीत सिंह दादूवाला समेत सभी सदस्यों ने जहां इस्तीफा दिया, तो वहीं पूर्व सदस्य और सिख नेता जगदीश झीणा गुरुद्वारा छठी पातशाही पहुंचे, जहां उन्होंने सिख समाज की बेहतरी और मानव कल्याण के लिए अरदास की। झीणा ने कहा कि हरियाणा के सिखों को 21 साल बाद अधिकार मिला है। श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी हमारा मार्गदर्शन करे। वहीं झीणा ने सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का स्वागत किया है और कहा कि अब गुरुद्वारा साहिबान की व्यवस्था हरियाणा सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी संभालेगी।
हम आज हरियाणा कमेटी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के सभी मेंबर साहबान यहाँ गुरुद्वारा छेवीं पातशाही में गुरु से आशीर्वाद प्राप्त करने आए हैं, क्योंकि हमारी 2001 में लड़ाई कुरुक्षेत्र से शुरू हुई थी और यहीं से शुरू हुई थी, और इसीलिए हम पहले आज यहीं पर धन्य गुरु से आशीर्वाद लेने आए हैं। और इस आशीर्वाद लेने के बाद मैं सबसे पहले धन्यवाद करना चाहूंगा हरियाणा की सिख संगत का। ये उनकी बदौलत ही हरियाणा कमेटी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी बन चुकी।
यहां रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के उस पार भी खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।
अगर आप पत्रकारिता के क्षेत्र में करियर बनाना चाहते हैं तो हम सिखाएंगे आपको इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के हर गुण। जल्दी करें, Sadhana academy for media studies में एडमिशन शुरू हो चुके हैं। सिर्फ कुछ ही सीटें बची हैं, तो देर बिल्कुल न कीजिए। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 9999131700, 9999131800, या फिर आप हमारी वेबसाइट www.sadhanamedia.com पर विजिट कर सकते हैं। आप हमें noida.sams@gmail.com पर ईमेल भी कर सकते हैं। 100% जॉब प्लेसमेंट की गारंटी। आज ही संपर्क करें।
Through constant innovation, the group provides its clients with value-added, environment-friendly products. We are committed to provide quality products and services at optimum cost with the continuous improvement in the quality management system. Producing high-value paper, making us India's largest producer of branded papers, fine papers and packaging broad segments. Focused on customers in all our operations. Hence, extensive investments are made towards people and people practices. KRPL, world's leading eco-friendly paper from agro residue.
मेरे जैसा कोई दूसरा।
चुलबुलापन जिसकी हर बात में भूल जाए, जिंदगी में रंग भर दे।
मेरे जैसी मेरी अपनी पताका।
पताका चाय, गजब का स्वाद।
देखें कौन नया खिलाड़ी आया है। समझा देते हैं, प्यार से समझाएंगे। ये तो अपनी जुबान है।
जुबान एक हो तो दिल भी एक होने चाहिए। विमल बोलो जुबान केसरी।
अरे रंगों का उमंगों का जज्बा कहाँ रुकता है, मन साफ है तेरा अंदर तो बाहर दिखता है। जो अच्छा हो जो सच्चा हो वही तो टिकता है।
हम निरमा एडवांस हैं, मन की तरह कपड़े भी साफ रखते हैं। निरमा एडवांस।
अपनाएं आयुर्वेदिक रूप मंत्रा। इसमें है क्यूकम्बर के प्योर एक्सट्रैक्ट्स जो नेचुरली चेहरे को मॉइस्चराइज रखे ताकि पिंपल्स और डेड स्किन जैसी प्रॉब्लम से मिले रिलीफ। रूप मंत्रा आयुर्वेदिक फेस वॉश, ये कोई कॉस्मेटिक नहीं, आयुर्वेदिक औषधि है।
पंजाब है जसप्रीत का ठिकाना, मुंबई है आदर्श का आशियाना, केरल का गोविंदन निवासी, कोलकाता में जन्म है काशी। हर हिंदुस्तानी की शान ARB bearing जोड़े सारा हिंदुस्तान।
Hey Mom! Hey, look, I can download a song really fast. I can make dosas faster. Must be joking. Bus 3 easy steps. Mix with water, spread batter, fry. गाना डाउनलोड हुआ? नहीं, पर तब तक मैं इडली बनाती हूँ।
हमने बनाया किड्स से।
अगर आप पत्रकारिता के क्षेत्र में करियर बनाना चाहते हैं तो हम सिखाएंगे आपको इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के हर गुण। जल्दी करें, Sadhana academy for media studies में एडमिशन शुरू हो चुके हैं। सिर्फ कुछ ही सीटें बची हैं, तो देर बिल्कुल ना कीजिए। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 9999131700, 9999131800, या फिर आप हमारी वेबसाइट www.sadhanamedia.com पर विजिट कर सकते हैं। आप हमें noida.sams@gmail.com पर ईमेल भी कर सकते हैं। 100% जॉब प्लेसमेंट की गारंटी। आज ही संपर्क करें।
पंजाब है जसप्रीत का ठिकाना, मुंबई है आदर्श का आशियाना, केरल का गोविंदन निवासी, कोलकाता में जन्मे है काशी। हर हिंदुस्तानी की शान, ARB bearing जोड़े सारा हिंदुस्तान।
अरे रंगों का उमंगों का, अरे रंगों का उमंगों का जज्बा कहाँ रुकता है, मन साफ है तेरा अंदर तो।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। खबरों का रुख करते हैं। प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के नियमों का पालन न करने पर यमुनानगर जिला प्रशासन ने शराब बनाने वाली हरियाणा डिस्टिलरी और पेपर मिल को सील कर दिया है। मामले की जानकारी देते हुए एसडीएम सुशील गुप्ता ने बताया कि केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के आदेश के बाद जिलाधीश के निर्देश पर दोनों फैक्ट्रियों को सील कर दिया गया है और जब तक फैक्ट्री प्रबंधन नियमों का पालन नहीं करेगा तब तक फैक्ट्री को एनओसी नहीं दी जाएगी।
फैक्ट्री थी एक तो बिलासपुर इंडस्ट्रीज, ये इंडस्ट्रियल एरिया यमुनानगर में है, और दूसरी इंडस्ट्री है हरियाणा डिस्टिलरी, वो भी इंडस्ट्रियल एरिया यमुनानगर में स्थापित है। इसमें जिलाधीश महोदय द्वारा मेरी अध्यक्षता में एक टीम का गठन किया गया था कि सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से जो पत्र प्राप्त हुआ है, कुछ जो हाईली पोल्यूटिंग यूनिट है।
टीम आई थी तो उसमें उन्होंने फैक्ट्री को यहाँ पे सील कर दिया है और फैक्ट्री ने क्या नाम, फैक्ट्री जो पर्सनल मैनेजर है अरविंद जी, तो उन्होंने कहा मेरे पास फोन आया कि सारी लेबर कल को ले ऑफ होएगी। लेबर का ले ऑफ करने का भी एक कानून होता है, 15 दिन पहले लेबर को नोटिस देते हैं, सरकार को नोटिस देना चाहिए। तो ऐसे थोड़ी ना एकदम ये अपना इन्होंने मुंह उठाया और अपना लेबर को कह दिया ले ऑफ करो।
उधर सोनीपत के गांव छोटी बागड़ू में खेल स्टेडियम खंडहर बन गया है, जहां स्टेडियम मूलभूत सुविधा के लिए तरस रहा है, तो दूसरी ओर खिलाड़ी अपने पैसों से स्टेडियम से घास हटाने और मिट्टी डलवाने का कार्य करते हैं। बता दें कि स्टेडियम का हाल बदहाल हो गया है, जिसके चलते युवा गांव के स्टेडियम की छोड़कर सोनीपत में जाकर प्रैक्टिस कर रहे हैं। स्टेडियम की व्यवस्था के सुधार के लिए कई बार सीएम विंडो से शिकायत की, लेकिन कोई निष्कर्ष नहीं निकला।
मैं कहना चाहता हूँ कि यहाँ पे स्टेडियम की बहुत बुरी हालत है। यहाँ पे सीमेंट है जो ये जड़ जड़ पड़ रही है। जो गांव के बच्चे हैं वो बाहर जा रहे हैं स्टेडियम खेलने के लिए। यहाँ पे स्टेडियम होते हुए गांव में कोई सुविधा नहीं मिल रही हमें। सीएम विंडो लगा चुके हैं कई बार, पर उसके लिए उसके ऊपर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा।
स्टेडियम की भाई बहुत बुरी हालत है। इसमें भाई जो ये स्टेडियम इसमें भाई कुछ खेलने की सुविधा नहीं है, ना ट्रैक की सुविधा है। बास्केटबॉल है भाई, जो गेम वाम के वहाँ नहीं, ये बास्केट होती है जो ये यहाँ पर मिलती नहीं, सरकार के द्वारा तो आती नहीं है। और जो इसमें ये जंगले जंगले ये सभी टूट गए, लैट्रिन की सुविधा भी नहीं है भाई, और ना पानी की सुविधा इसमें। और जो ग्राउंड है ये बच्चों ने खुद ही बनाया है, माटी भी खुद गिरता है अपने पैसों से। जो भर्ती होती है ना तब जब ये आप ही गिरते हैं।
ये बागडू गांव का स्टेडियम भाई, यहाँ पर बहुत बुरे हालात हैं। यहाँ पर कोई सुविधा नहीं है, ना को पानी की सुविधा है। यहाँ पर सब भाई घास वास सारे फैले रहे हैं। जो करा बालक मेहनत करा, बालक अपने हाथ कर रहे हैं। ना सरकार के उस तक को सुविधा मिल रही, ना पंचायत के उस तक को सुविधा मिल रही है भाई। ना जाके जंगली कुछ नहीं रह रहा भाई, गेट भी टूटे पड़े हैं।
स्टेडियम के हालात ये आप देख रहे हो और इसके बने भी कई साल हो गए, लेकिन केयर करने वाला कोई है नहीं। और बिना केयर मतलब किस तरह तो प्रैक्टिस होगी। है बास्केटबॉल का देख लो कोर्ट, ये हॉल है ये बना रखा है, ये देख लो आप सामने है सब कुछ। और ये सारा स्टेडियम तो इतने सरकार ने पैसा लगाया है बच्चों के लिए, तो थोड़ा सा इसका केयर के लिए भी होना चाहिए, कोई ना कोई केयर टेक करने के लिए या कोच यहाँ पे इतना होना चाहिए।
भाई ये बागडू गांव का स्टेडियम है, हालात आप देख रहे हो, हर जगह से टूटा फूटा खंडर हो गया है एकदम से। और 7 साल हो गए स्टेडियम को बने, कोई काम नहीं करवाया गया। यहाँ पर बिजली की सुविधा नहीं है, कोच की सुविधा नहीं है, पानी की सुविधा नहीं है, कोई सुविधा किसी प्रकार का काम नहीं करवाया गया।
उधर अंबाला में काले बादल छाने के साथ ही तेज बारिश हुई, जिसने मौसम का मिजाज बदल दिया और लोगों को गर्मी से राहत दी। तो वहीं दूसरी तरफ बारिश ने किसानों की चिंता भी बढ़ा दी है। किसान की धान की फसल पककर तैयार है, मंडियों में भी धान भरपूर मात्रा में पहुंच रहा है, लेकिन अब किसानों को फसल के खराब होने का डर सता रहा है। बारिश की वजह से अंबाला में कई जगहों पर जलभराव की भी स्थिति पैदा हो गई।
उधर गुरुग्राम में NH 48 पर जयपुर से दिल्ली की तरफ आने वाले रास्ते पर बुधवार को भयानक ट्रैफिक जाम लग गया। दरअसल गुरुग्राम के हीरो होंडा चौक पर बने फ्लाईओवर का मुख्य कैरेज वे बंद होने की वजह से मानेसर से लेकर हीरो होंडा चौक तक करीब 10 किलोमीटर लंबा जाम लग गया। इस दौरान लोगों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। हालांकि गुरुग्राम पुलिस ने फ्लाईओवर बंद होने की एडवाइजरी मंगलवार को ही जारी कर दी थी, लेकिन इसके बावजूद भी हजारों की संख्या में लोग इस रूट से दिल्ली की तरफ लौटे और जाम में फंस गए। गुरुग्राम ट्रैफिक पुलिस ने जारी की गई एडवाइजरी में कहा गया कि हीरो होंडा चौक पर बने फ्लाईओवर का जयपुर दिल्ली सेक्शन 21 सितंबर से 26 सितंबर तक बंद रहेगा। इन दिनों में इस सेक्शन का लोड टेस्टिंग और मरम्मत कार्य किया जाएगा।
गुरुग्राम का ये NH 48 है और मैं गुरुग्राम के हीरो होंडा चौक पे खड़ा हूं। आप देखिए जो दिल्ली से जयपुर की तरफ जो रास्ता जा रहा है ये हीरो होंडा चौक का फ्लाईओवर है और यहाँ देखिए कि जिन गाड़ियों का तांता लगा रहता था वो बिल्कुल सन्नाटा पसरा हुआ है। दरअसल आपको बता दें कि नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने इस फ्लाईओवर पे स्पैन लोड टेस्ट शुरू किया है और जिस टेस्ट के अंतर्गत 21 सितंबर से लेकर 26 सितंबर तक इस फ्लाईओवर को बंद करने का ऐलान किया है। जिस बंद की वजह से लोगों को दिक्कत न हो, जो कम्यूटर्स हैं उनको परेशानियों का सामना न करना पड़े, इसको लेकर हरियाणा पुलिस ने, ट्रैफिक पुलिस ने एक एडवाइजरी जारी किया है और जो लोग जयपुर की तरफ से दिल्ली की तरफ आ रहे हैं उन्हें SPR road या अलग वैकल्पिक सड़कों का प्रयोग करने के लिए सलाह दिया गया है। आज पहला दिन है और पहले दिन आप देख सकते हैं, हालांकि मैं हाईवे के ऊपर खड़ा हूं और यहां से दूर आप देखेंगे कि ट्रैफिक को बंद किया गया है इस हाईवे पे, इस फ्लाईओवर पे आने के लिए, और वहां डाइवर्जन है और तमाम गाड़ियां डाइवर्ट हो रही हैं। जो लोग जिनको पता नहीं है इस एडवाइजरी के बारे में, वो जयपुर की तरफ से आ रहे हैं और दिल्ली की तरफ जाना हो, वो तमाम कहीं ना कहीं उन्हें दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। और आज के हालात आपको बताएं कि यहां से लेकर टोल प्लाजा तक, उससे आगे तक करीब 6 से 7 किलोमीटर लंबा जाम लगा था और ये परेशानी रोजाना होनी है। मैं यह बताना उन दर्शकों को, उन कम्यूटर्स को चाहता हूं कि जो लोग इधर से आ रहे हैं वो इसका ख्याल रखें। और इसी हीरो होंडा चौक पर 2015 का एक जिक्र भी करूंगा कि यहाँ जब गुरुग्राम में महाजाम लगा था तो ये वही हीरो होंडा चौक है और अगले 6 दिनों तक यह स्थिति यहाँ रहनी है। ऐसे में उन लोगों से अपील है जो लोग इन रास्तों का प्रयोग करते हैं वो जरूर इस एडवाइजरी को फॉलो करें और वैकल्पिक सड़कों का प्रयोग करें ताकि वो गंतव्य तक पहुंच सकें और जाम में उन्हें दो चार नहीं होना पड़े। तो फिलहाल यहाँ ये टेस्ट जारी है और अथॉरिटी ये टेस्ट कर रही है और 6 दिनों तक ऐसे हालात रहने हैं। सुशील सिंह, har khabar, गुरुग्राम।
उधर भिवानी में हरियाणा प्रदेश में अध्यापक पात्रता परीक्षा 12 और 13 नवंबर को आयोजित की जाएगी। बताया जा रहा है कि हरियाणा प्रदेश में विभिन्न विषयों के करीब 14,000 अध्यापक परीक्षा भर्ती होने वाली है, जहां परीक्षा को लेकर राज्य सरकार ने हरियाणा बोर्ड को सहमति दे दी है। इस दौरान बोर्ड चेयरमैन डॉक्टर जगबीर सिंह ने बताया कि अब केवल एचटेट पास अभ्यर्थी हरियाणा की सरकारी भर्तियों में अध्यापक भर्ती हो जाएंगे। और साथ ही उन्होंने कहा कि हरियाणा में होने वाली 14,000 अध्यापकों की भर्ती हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन और हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन करे। वहीं इस मौके पर बोर्ड चेयरमैन ने 29 सितंबर से 17 अक्टूबर तक चलने वाली बोर्ड की सप्लीमेंट्री परीक्षा के एडमिट कार्ड भी ऑनलाइन तरीके से जारी किए।
हाँ, ये पत्र पिछले साल ही सरकार ने जारी किया था नोटिफिकेशन के भी सीटेट और एसटेट इक्विवेलेंट रहेंगे, और उसका हमने बोर्ड ने विरोध भी किया था, सरकार को पत्र भी लिखा था कि भाई ये इक्विवेलेंसी तय करने से तो ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि उसमें तो सीटेट करने वाले बाहर के लोग होते हैं, हरियाणा में स्थापित लोग ही एस्टेट करें और हरियाणा में ही वो अध्यापक लगे। तो इसलिए सरकार ने हमारी इस बात को मानते हुए उस नोटिफिकेशन को विड्रा कर लिया है। अब जो 14,000 वैकेंसियाँ निकली हैं उन सबको एस्टेट पास होना अनिवार्य है।
फिलहाल बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।